यह देखे दिपांशु भाई की हाइट जो है 5 feet 8 inches है भाई ने दोनों पाउं जमीन पे रखे वे है एक बार आप नीचे दिखाएंगे तो भिया के टो नीचे लग रहे है और मेरे हिसाब से और यह राइटिंग शूजिन ने नहीं रहे है और किसका सबसे बड़ा confusion एडवें हांजी बार्शाओ क्या हाल चाल है वेलकम टू इंजिनिया सिंग चानल आप सभी लोगा करता हूं एक बार फिर से स्वागत आपके अपने चानल पे सिर्फ फ्रंट लुक दिखा रहा हूं है न वीडियो में और फ्रंट लुक से ही आपको पता चल जाएगा कौन सी 390 और कौन सी 250 उसका बड़ा रीजन यह है कि 390 में मिलता है आपको LED का सेटप विद डी आरेल्स जहां की 250 सीरीज में आपको मिलने वाला है हलोजन जिहां हल इसका जो किते वीडियो है वह आपको मिल जाएगा 390 वॉकरण हो या उसकी टेस् shirt हो वह आपको मिल जाएगा प्लस उसके साथ साथ अगर इसका डीडियो देखना है आपने वह भी आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा आज जो है दिफ्रेंसिस यह रहने वाला है आपको य नहीं लेना चाहिए बाग ही अगर जादा पैसे है तो भाया सीधा जाओ 390 के पास कम पैसे है तो जाओ 250 के साथ आए जैसे कि आपको फ्रेंट लुक में दिखा देता हूं एकदम आपको सेम टू सेम लगने वाली है दोनों की फरक जो रहने वाला वो यह रहने वाला यहां से देख लेतें क्लोज अप से यहां पर आपको एलेडी दिखरी होगी दिखरी के नहीं दिखरी और अगर यहां पर आप आते है तो यहां पर आपको हैलोजन दिख रहा है यहां पर कहीं भी लोगो या कोई लिखावा ब्रांडिंग नहीं दिखेगी आपको और यहां पर exactly same windshield दिया गया है जो कि manually आप उपर और नीचे कर सकते हैं अब आजाते हैं यहां पे tires पे जहां कि आपको पता है पहले Metzeller के tire आया करते थे बट अब आते है Meteor Series of MRF आगे 100 by 90 19 इंच और अगर यहां पे बात की जाए यहां पे भी exactly same ही tire आपको मिल रहा है जी हां, Meteor Series का ही मिल रहा है MRF, अब यह मत सोचना यार की Metzeller के tire निकाल दी है तो बड़ी बुरी बात हो कि ओहो, क्या करेंगे हम यसे वैसे क्योंकि जो यह MRF के tires दिये गए है यह भी बहुत अच्छी gripping बाले tires है मुझे बता है ना, भाई, मैंने test ride लिए आपने नहीं लिए तो जल्दी आईए और test ride लीजिए और अपने घर ले जाए इनको यह है KTM वाला जो अपना शोरूम है, Solan वाला हिमाचल का अगर side by side look देखू ना, यह देख लो तो almost same ही लगता है अगर यहां पर यह XORG helmet रखावा है बताओ, हटा देते इसको अगर यहां पर बात की जाए seats की तो exactly same seats मिलने वाली हैं आपको इसमे भी और इसमे भी जो कि बहुत अच्छी बात है अब थोड़ा सा पीछे आजाएं यहां पर तो यहां पर आपको grab rails जो आप देख रहे हैं वो भी आपको same मिल रहे हैं इसमे and इसमे अब सबसे important चीज क्या इसमे तो आपको पता है 390 में तो बीचे आपको मिलती LED क्या आपको इसमे भी बीचे LED मिलने वाली है जी हाँ exactly same indicators exactly same tail light जो कि मुझे बहुत इच्छी चीज लगी starry guard जो है दोनों में मिलने वाला है आपको यहां पर ठीक है अगर दोनों के exhaust के आवाज सुननी है तो फटा फट जाओ उनके dedicated videos देखो उनमें दोनों के exhaust के आवाज है सुनाई है मैंने अब आजाते है differences के अगर कौन सी स्क्रीन आप सभी को बता है आपकी TFT आईए वो दिखाता हूँ आपको तो यह आप स्क्रीन पर देख रहे है TFT स्क्रीन इसकी इसमें बहुत सारी चीज़े आपको मिलती है जैसे कि traction control मिलता है cornering ABS मिलता है और coffee सारी ऐसी चीज़े मिलती है जो की मिलता है सिर्फ आपको super bike में अब आजाते हैं यहाँ पे यह जो है 390 का 12V का charger वाला socket है क्या यह आपको 250 में मिलेगा जी हाँ आपको 250 में भी मिलेगा बट एक चीज़ जो आपको देखने को मिलेगी वो यह होगी यहाँ पे देख रहे हूँ थोड़ी सी premiumness जो है वो कम है टच करने से पता चलता है ना premium के वारे वाइक का तो इसका जो premiumness है वो आपको थोड़ी कम मिलेगी यहाँ पे जो है आपको premium जादा मिलेगा यहाँ पे obviously जादा इसमें चीज़े हैं तो जादा चीज़े मिलेगी टॉगलिंग के लिए यहाँ पे आप देख से हैं अब टांग कपैसिटी की अगर बात की जाए तो यह आप देख से हैं टांग कपैसिटी अगर इंजन स्पेसिफिकेशन की बात की जाए एक बार फिर से तो यहां पर आप देख लीजे इसकी engine specification यह है आपका 250 एंड यह है आपका 390 तो यहां पर मैंने आपको दोनों चीजे दिखा दी जो इसमें differences थे major major differences वो सारे differences आपको बता दिये दोस्तो अच्छी बात है उसके साथ साथ एक बड़ा question जो मुझे पता है आप सब का आने वाला है मेरी वीडियो पर कि भाईया आप हमको यह बताओ कि इसकी जो ground clearance है वो तो आपने बढ़ा दी ठीक है ओफ रोड के लिए बट क्या हमारे पाउन नीचे लगेंगे कि नहीं तो मैं आज क्या करने वाला हूं इस पर बैट के आपको दिखाऊंगा आप सब को पता है मेरी height 6 feet 3 inches है बट complaint आईगी भी यह हमारी तो 5 feet इतने इंचे 5 feet उतने इंचे तो मैं किसी की help भी लूँगा और उनको बिठा के दिखाता हूं आपको कि क्या उनके पाउन नीचे लग पारे है कि नहीं तो दोस्तो यहां पर आप देख पा रहे हो क्या जबरदस्ट फील आ रही है मेरे पूरा पाउन नीचे लग रहा है उसकी कोई दिक्कत नी है क्योंकि जो राउड राइडिंग श आप शैद्से से बुक भी करवाने वाले हाँ आपको कॉंग्रेशनेशन इन एडवांस एक बार आप बैठ के दिखा देंगे इस पर तो यह आप देख से दिपांशु भाई का भी पाउं नीचे लग रहा है दिपांशु भाई आपने दुसरा पाउं एक बार दोनों पाउं नीचे रखेंगे और बीच में खड़ा करेंगे तो यह देखे दिपांशु भाई की हाइड जो है 5 feet 8 inches है भाई ने दोनों पाउं ज हैने होते हैं तो हलकी सी हाइट और बढ़ जाती दोस्तों तो 5 feet 8 inches इनकी हाइट है अगर आपकी हाइट 5-6 है तो आपको शायद से हलकी सी दिक्कत आने वाली है बट वो हलकी सी दिक्कत फिर आपको हर off-road bike के साथ आने वाली है उपीत करता हूं आपका थोड़ा सा confusion जो है क्लियर कर पाया हूंगा जो एक बार लास्ट में जाते है फिर से बता देता हूं अगर आप एक नए राइडर है और स्वोच रहे हैं एडवेंचर सीरीज की तरफ जाने का और कभी आपने पहले कोई अडवेंचर बाइक नहीं चलाया और इतने आप कोई हार्ड कोर में डिफरेंस रहने वाला है इस बाइक में सो मेरे इसाब से वेट कर लो और पैसे नहीं है बैंक से लोन ले रहे हो तो थोड़ा सा जादा लोन ले लो और 390 सीरीज घर ले जाओ LED लाइट्स इसके electronic features इसकी जबरदस्त पावर के साथ अगर आपको ये वीडियो अच्छा है और comment section में आप लिख सकते हैं अगर comment में आपको reply नहीं मिलता क्योंकि बहुत जादा comments हो जाते हैं बहुत सारी वीडियो में डाले है अप्रॉप्समेटली 350 प्लस वीडियो मेरे चानल पर अगर आप चाहते हैं special कुछ आपका guidance है या कुछ suggestion देना चाहते हैं या कुछ जा बालना चाहते हैं बाइक के बारे में तो जरूर इंस्टाग्राम पर follow कीजिएगा engineer.sing and DM कीजिएगा हो सकता एकदम से reply ना मिले एक दिन लगे दो दिन लगे बट मैं कोशिश करता हूं कि special time निकालूं और आप सभी को reply करूं thank you very much thank you for watching टेंगा प्रेश्ट्ट्स्ट्ट्ट्स्ट्ट्स्ट। हैं अगे चाहते हैं प्रापी है बीजब बीजब कर दो ब comment c'रो बीजब कर दिन है कि जह आँ को ढ़ाई ένα मिजयर केष्ड़όग